और चुली बात करें उदेपूर की तो उदेपूर भी लगातार बारिश की वज़े से जो नदी नाले है पूरी तरीके से उफान पर आ गए हैं कल भी हमने आपको तस्वीर दिखाए थी जहाँ पर ताज अरावली जो रिजोर्ट है उसके बाहर का जो क्याबिन था तेज बहाओ में बैग गया थो और अब भी कानपूर गाउं की अगर बात करें तो कानपूर गाउं से सटे मंगलिया बवजी मंदिर के आसपास पूरी त तरीके से पानी 6-7 फूर तक भर जुका है कॉंग्रेस नेता विवेक कटारा यहाँ पर पहुंचे है देरात कलेक्टर तारा चंजर मीरा ने भी मौके पर पहुंचकर यहाँ पर ज्वाजा लिया है तस्वीर आपको लगातार दिखा रहे हैं आयड नदी का यह पानी है जो इस इलाके में यहाँ पर अंदर खुषा है और उसके बात से लगातार है जो हालात है वो बिगरते नज़र आ रहे हैं और हमारे साथ हमारे सायोगी अविराश जग्नाउत हमारे साथ लाइफ जडगए है अंका रुक कर लेते हैं विराश हालाथ जो है बहुर ज़्वादा आपको दिखाऊंगा खेत और उसके बीच में जो मकान है ये पूरा इलाका जो है ये टापू बना हुआ है करीब 15 परिवार जो है वो यहां पर फसे हुए है शाम को करीब 6 बजे बाद आयर नदी में पूरी उफान पे थी और उसी को चलते हुए जो नदी के पास सटा हुआ जो कानपूर घाओं का इलाका है खेत है वो पूरी तरह से पानी जल्मगन हो गए अभी भी यहां पर चार चार पांच पांच फिट यहां पर पानी भरा हुआ है देर रात जब सूचना मिली थी तो कलेक्टर तारा चन मीना कोंग्रेस नेता विवेक कटारा सही तमाम लोग जान पोगिया पर पहुचे थे और उस अभी ऐसे में लोग बहार आने को तैयार निये पर अपर प्रयास किय था ते कि इनको बाहर लाया जाएं लेकिन बड़ी राहत की बात यह कि बारिस का दोड जो है वो कमजोर हुआ है और उसके चलते अब जो पानी जो है खेतों में भरा हुआ था उसमें करीब एक से डेट दो फिट पानी जो है वो जल इस्तर नीचे हुआ है हाला कि अभी भी लोग जो है वो अपने घरों से बाहर जो है वो नहीं निकल पा रहे हैं लेकिन लगातार चाहिस्तानी जनप्रतिनीद्यों की बात करे या प्रसाशन की बात करे वो उनसे संपर्ग में हैं लोगों से संपर्ग किया जा रहा है उनसे बात की जा रही है कॉंग्रेस दिता वीरेक कटारा से हम बात करें है विग जी आप रात को भी आप पर आये थे और अभी किस तरह की इस्तति है कैसे लोगों को रात पहुंचाई जारी है निशी तोर से आपने देखा जिसने से त्रिवेस्ट वही है उद्यपर जिले में भी बारिश लगाता निरंतर आ रही है और हमारे गिर्वा में भी गिर्वा के कानपूर गाम में देख्बू की भागल में खरबड़िया में कल रात को ही पूरिय मकान जल्मगन हो गए थे और रात को हम सब जहने प्रसाशन को भी कवर दी जिला कलेक्टर जिला सब यह वाजूत रहे तमाम प्रसाशन यहां पर था रात को भी हमने प्रसाशन किया करीब साथ मकान के सामने मांडलया बाबजी के पीछे हैं 25 लोग फसे वे थे उनमें से लोग आने लिए त्यार नहीं लेकिन हम लोग लगातर प्रयास करें अभी उनसे बातसीत भी हमारी चल रहे अभी तो वह सही है क्योंकि पानी के स्थर थोड़ा निचे आया है तो लेकिन बड़ी बड़ी बात है कि यहां पर खेत है और जहां पर भी हम भी जा रहे हैं देखरें खेतों में पानी बढ़ दूखा है फसल एक तरह से पूरी इस तरह से बरबाद हो गई है किस तरह से इनको रहात दिलाएंगे आज यह तक किस तरह आप बात पहुचाएंगे ताकि किसानों को जो है वह रात समय पर मिल पाए क्योंकि यह उनकी कमाई थी जिए निशीत वर्जे मुक्य फसल में मक्क जल्ड मिलने जा रहा है यह हमारे स्रकार की वन्शा भी है और सकलि स्रकार के हमारे हमने भी बात की और पहुचे और बारिसा में पव्लब कमजोर हुआ गुशित के हैं हमारे स्कूल हमारे किसान हमारे याम जिनसे मैं यही अपील करता हूं कि अब यह सब और बट बात है यह खेतों में ख़डी किसानों की मेहनत है वह यहां पर बर्बाद हुई है साथ ही लोग परिवार के साथ गरों में फसे हुए कईने कई लोगों तक ततकाल रहात पहुंचाए जाए और साथ ही जो फसलों का नुक्सान हुआ यह केवल कानपूर गाव नहीं तमाम जो उदेपूर जीले के गाव है आदिवासी इलाकों की बात करें क्योंकि जिस तरह से बारिस हुएते और उसके बाद नदी नालों में उफान आया था घरों में पानी खेतों में पानी वराता कहीनिके किसानों को भी राध देनी की जरूत है और साथ ही अगर बारिस होती है तो प्रशासन के सामने और इस पानी जनप्रतिव निद्यों के सामने एक बड़ी चुनोती होगी कि अगर इस तरह से यहां पर बनी होगी है लेकिन रहत की बाद ये भी है अवनाश की लगातार प्रशासन जो है वो अलर्ट मोड पर नजर आ रहा है जोहां से भी शुकायते मिल रही है वहां तुरंत पहु